क्या आप जानते हैं वो कौन सा टाउन है जिसमें सिर्फ एक ही महिला रहती है क्या आप जानते हैं कि हमारे फूलों पर क्राइमेट चेंज का क्या सार होता है क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे होटेस्ट मिर्शी खाने से क्या होगा कैसे आप रबड को ज़ादा यूज़ कर सकते हैं वो कौन सी मच्छी है जो अपनी दोनों पलकों को जबका सकती है क्या आप जानते हैं कि वो कौन सी जगा है जहां पर मक्ही नहीं होती हमारी बॉड़ी का कौन सा वो पार्ट है जो पूरी लाइफ पड़ता है क्या आप जानते हैं कि फ्रॉग पानी कैसे पीता है क्या आप जानना चाहते हैं कि जब हम चलते हैं तो हमारी कितनी मसल्स काम करती है क्या आप जानते हैं कि चंगेस खान के कितने बच्चे थे अगर इन सभी सवालों को जबाब आप जानना चाहते हैं तो हमारी वीडियो को लास्ट तक देखें अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करें तो लेट्स बेगें आर 25 पैक सीरीज पैक नमब वन दुनिया में एक टाउन ऐसा भी है जहां सिर्फ एक ही महिला रहती है वो ही उस जगा की मेर है, बार्टेंडर है और लाइबरेरियन भी है वो जगा है नेबरास्का का मोनोबी टाउन फैक नमब टू क्या आप जानते हैं कि माउंट ऐवरेस्ट की हाइट लगातार बढ़ती रहती है यानकी जब हम बात कर रहे हैं तो इस टाइम पे भी माउंट ऐवरेस्ट की हाइट बढ़ रही है हर साल उसकी कुछ मीटर हाइट बढ़ ही जाती है फैक नमब त्री क्या आप जानते हैं कि climate change के कारण हमारे फूलों का color change हो रहा है Fact No.4 क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे hottest मिर्ची खाने से क्या होगा ज्यादा से ज्यादा क्या हो सकता है लेकिन आपको जानकर आश्चरे होगा कि उससे आपकी मौद भी हो सकती है Fact No.5 क्या आप जानते हैं कि सुर यानी पिद कभी आत्मान की तरफ नहीं देख सकता क्योंकि उसकी गर्दन मुर्ती ही नहीं है Fact No.6 क्या आप सभी ने आधार कार्ट बनवाया है अगर बनवाया होगा तो उस टाइम पर आपने अपनी finger prints और retina तो दिही होगी उस टाइम पर आपको लगता होगा कि यही दो ऐसी unique चीज़े हैं जो आपकी body में होती हैं लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा आपके जो tongue के print होते हैं वो भी unique होते हैं Fact No.6 अगर आप rubber की elasticity को बढ़ाना चाहते हैं यानि कि आप उसे ज़्यादा use करना चाहते हैं तो आप उसे पहले fridge में रखते हैं और फिर निकाल कर उसे use करें Fact No.8 क्या आप जानते हैं सार्प को छोड़ कर ऐसी कोई मच्टी नहीं है जो अपनी दोनों पलकों को जपका सके Fact No.9 क्या आप जानते हैं कि cat के कान में 32 muscles होती है Fact No.10 आप सभी ये तो जानते ही होंगे कि ostrich दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है लेकिन क्या आप जानते हैं उसका brain उसकी आँखों से भी छोटा होता है Fact No.11 क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सिर्फ एक ऐसी जगा है जहां पर बीज नहीं होती है वो है अंटार्टिका Fact No.12 क्या आप जानते हैं हमारी नाक और कान दौनों पूरी लाइफ बढ़ते रहते हैं Fact No.13 क्या आप जानते हैं कि कुटों की सुनने की सकती इंसानों से दस गुना जादा होती है Fact No.14 क्या आप जानते हैं फ्रॉग यानि मेंडग कभी अपने मूँ से पानी नहीं पीता तो फिर आप लोग सोच रहे होंगे कि वो पानी कैसे पीता है Actually में वो अपनी इसकिन से पानी पीता है Fact No.15 क्या आप जानते हैं कि कुटों की सुन्गने की सकती इंसानों से एक लाख गुना जादा होती है Fact No.16 क्या आप जानते हैं कि उल्लू अपनी आईबॉल यानि ये आँखों के गटों को घुमा नहीं सकता Fact No.17 क्या आप जानते हैं कि जब आप चलते हैं तो आपकी कितनी मसल्स काम करती हैं Don't worry मैं आपको बताते हैं आपकी 200 मसल्स काम करती है Fact No.18 आप लोगों को ये तो पता ही होगा कि हुमन के गुरूप को ट्राउड कहते हैं लेकिन क्या आप लोग जानते हैं कि फ्रॉग के गुरूप को क्या कहते हैं फ्रॉग के गुरूप को आर्मी कहते हैं Fact No.19 क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे लंबा आदमी 8 फूट और 2 इंच का था उसका नाम रॉवर्ट बॉडलो था और वो अमेरिका के मिसीगन में रहता था Fact No.20 आप लोग ये तो जानते ही होगे कि हुमिंग बर्ड दुनिया की सबसे छोटी पक्षी है लेकिन क्या आप लोग जानते हैं कि वो पीछे की तरह भी उड़ सकती है Fact No.21 अब हम मैंसे बहुत से लोगों ने फ्रेंच फ्राइस तो खाया ही होगा लेकिन क्या आप लोग जानते हैं कि उसकी उत्पत्ती यानि ओरिजिनेशन फ्रांस से नहीं बलकि बेल्जियम से हुआ है भाईशन कुछ ज्यादा नहीं हो गया ही मतलब कुछ भी Fact No.22 क्या आप लोग जानते हैं कि हमारी नाग करीवन 3 ट्रिलियर यानि की 3 लाख करोड सेंट्स को सूंग सकती है Fact No.23 आप लोग ये तो जानते ही हैं कि आक्टूपस के 8 हाथ होते हैं लेकिन क्या आप लोग जानते हैं कि उसके पास 9 ब्रेन होते हैं और उसका ब्लड का कलर ब्लू होता है Fact No.24 क्या आप लोग जानते हैं मंगूल का राजा चंगेश खान स्टार्टिक में मुसलिब नहीं था तो फिर आप लोग सोच रहे होंगे कि खान का क्या मतलब है Actually में खान का मतलब एक उपादी है एक कोस्ट है Fact No.25 क्या आप लोग जानते हैं कि चंगेश खान के इतने बच्चे हैं कि उसे खुद भी नहीं पता था कि उसके कितने बच्चे हैं Actually मैं scientist मानते हैं कि हर 200 वेक्टी में से एक वेक्टी उसी का वनसज है यानि की करीवन 16 मिलियन की population आज चंगेश खान की वनसज है एक bonus fact जो मैं आप सभी को बताना चांगू क्या आप लोग जानते हैं मुगल यानि अकबर, बावर, भुमायू ये लोग भी चंगेश खान के ही वनसज है याद इस bonus fact के लिए एक लाइक तो बनता तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंस पॉर पॉच्चिंग